सिद्ध करें कि a का घात माइनस n बराबर एक बटा a का घात n, यानी कोई भी संख्या पे अगर माइनस में घात हो तो उसको एक बटा करके लिख देते हैं और घात के साथ माइनस का चिन्ह हट जाता है। तो ये कैसे सिद्ध करें? तो सबसे पहले लिखेंगे माना कि माना कि a बराबर, तो a बराबर हम कोई भी संख्या ले लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः कुछ भी ले लेंगे। तो माना कि a बराबर पाँच कॉमा n बराबर, अब n बराबर भी कोई भी संख्या ले लेंगे तो n बराबर हम दो ले लेते हैं, ठीक है, एक दो तीन चार कुछ भी ले सकते हैं, तो n बराबर दो ले लेते हैं। तो हम क्या मान लेंगे कि a बराबर पाँच है और n बराबर दो, तो अब हम a के जगह पे पाँच रखेंगे, a के जगह पे पाँच रखेंगे और n के जगह पे दो रखेंगे, यानी माइनस दो हो जाएगा। n के जगह पे क्या रखेंगे, दो, तो पाँच का घात माइनस दो, ठीक है, पाँच का घात माइनस दो। हमें a का घात माइनस n बराबर एक बटा a का घात n लाना है, तो इसको लेके चलते हैं और ये लेके आएंगे। तो a के जगह पे क्या रख लेंगे, पाँच, और n के जगह पे दो, यानी पाँच का घात माइनस दो हो गया, क्योंकि यहाँ पे माइनस है। तो इसको हम अब पाँच का घात माइनस दो को हम इस तरह लिख सकते हैं, पाँच का घात शून्य माइनस दो, क्योंकि शून्य में से दो घटाने पे शून्य में से शून्य माइनस दो क्या आएगा, माइनस दो, यानी शून्य में से दो घटाने पे क्या आएगा, माइनस दो, ठीक है। तो माइनस दो को हम इस तरह लिख सकते हैं, शून्य माइनस दो, तो पाँच का घात माइनस दो बराबर हो जाएगा पाँच का घात शून्य माइनस दो। अब इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, पाँच का घात शून्य भागा पाँच का घात दो, तो शून्य माइनस दो है, यानी घात घट रहा है, ठीक है, घात यहाँ पे शून्य में से दो घट रहा है, तो इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, क्योंकि भागा में क्या होता है, घात को घटा देते हैं। जैसे अगर आधार बराबर है, जैसे पाँच यहाँ भी है, पाँच यहाँ भी है, तो घात को क्या करते हैं, घटा देते हैं। अगर भागा में हो तो, तो देखिए जब घात घट रहा है तो हम इस तरह भागा में लिख सकते हैं इसको, यानी पाँच का घात शून्य माइनस दो को हम लिख लेंगे, लिख सकते हैं पाँच का घात शून्य भागा पाँच का घात दो, क्योंकि घात घट रहा है तो इस तरह भागा में लिख लेंगे।
अब इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, पाँच का घात शून्य बटा पाँच का घात दो। देखिए भागा में है, भागा में है तो इसको इस तरह बटा में लिख लेंगे, यानी जिससे भाग दिया जा रहा है, पाँच का घात दो से भाग दिया जा रहा है तो इसको नीचे लिख लेंगे, और पाँच का घात शून्य को भाग देना है तो इसको ऊपर, यानी इस तरह लिख लेंगे बटा में। अब हम जानते हैं कि पाँच का घात शून्य बराबर एक लिख लेंगे, क्यों होगा एक, तो एक बटा पाँच का घात दो। तो पाँच का घात शून्य के जगह पे एक क्यों लिख लिए, क्योंकि क्योंकि किसी भी संख्या पे अगर घात शून्य हो तो एक लिखते हैं उसके उसके बदले, यानी किसी भी संख्या पे अगर शून्य घात हो जाए, जैसे कितना भी बड़ा संख्या रहे, अगर उस पर घात शून्य है तो उसको एक लिखते हैं, ठीक है। तो इसके बदले एक हो जाएगा, एक बटा पाँच का घात दो। तो देखिए सिद्ध हो चुका है, तो हम लिखेंगे यहाँ पे सिद्ध हुआ, सिद्ध हुआ। तो क्या सिद्ध हो गया कि पाँच का घात माइनस दो बराबर पाँच का घात माइनस दो बराबर एक बटा पाँच का घात दो, यानी ए का घात माइनस एन बराबर एक बटा ए का घात एन। तो ए के जगह पे पाँच, ए बराबर पाँच लिए थे और एन बराबर क्या लिए थे, दो। तो पाँच का घात माइनस दो बराबर एक बटा पाँच का घात दो, हम इस तरह इसको ला दिए हैं।